क्या Australia ये मैच जानबूझकर हार सकते हैं ताकि England बाहर हो जाए? बेसिकली ग्रुप बी जो है, जिसमें Australia, Scotland, Namibia, England and Oman है, उसमें Australia अभी currently top of the table है सिक्स पॉइंट्स के साथ, स्कॉटलैंड है फाइव पॉइंट्स के साथ एंड आप England देख सकते हो फोर्थ नंबर पे एक पॉइंट के साथ। तो England का जो अब दो रिमेनिंग मैचेस है वो स्कॉटलैंड और नामीबिया के साथ है एंड England को क्वालिफाई करने के लिए ये दोनों मैचेस जीतने होंगे। And not only the points with the run rates also, England को बहुत अच्छे मार्जिन से भी जीतना होगा क्योंकि आप देख सकते हो उनका माइनस वन पॉइंट एट जीरो जीरो है और स्कॉटलैंड का जो एक रिमेनिंग मैच है वो Australia के अगेंस्ट है और स्कॉटलैंड को क्वालिफाई करने के लिए Australia को हराना होगा। अब England के जो दो मैचेस है वो तो चलो England अपने कंट्रोल में जीत भी ले, बट Australia के अगेंस्ट जो स्कॉटलैंड का मैच है वो उनके हाथ में नहीं है, क्योंकि अगर Australia हार जाते हैं तो स्कॉटलैंड तो सुपर एट में चले जाएंगे, उनका सेवन पॉइंट्स हो जाएगा। तो इसी चीज के बारे में जब Josh Hazlewood से क्वेश्चन किया गया तब उन्होंने कहा we have had some real struggles against England in T twenty cricket, तो अगर हम उन्हें टूर्नामेंट से बाहर कर देते हैं that's in our best interest और हमारे साथ साथ बाकियों के लिए भी, it will be interesting to see. तो इस चीज को लेकर थोड़ा कंट्रोवर्सी उठ गया कि भाई आप पब्लिकली ऐसी चीजें कैसे बोल सकते हो, आप क्रिकेटर हो, आप इतना कंट्रोवर्शियल स्टेटमेंट कैसे दे सकते हो। And according to the rules also एक टीम ऐसा डेलिबरेटली नहीं कर सकती है कि दूसरी टीम को जस्ट बाहर करने के लिए वो लोग जानकर हार गए। और इतना ही नहीं, Australia के जो कैप्टन है मिचेल मार्श, उन्हें सस्पेंड कर दिया जा सकता है अगर Australia डेलिबरेटली हारते हैं स्कॉटलैंड से। तो चलो अब एक तरफ तो Australia को हिट मिल रहा था स्पोर्ट्समैनशिप को लेकर, बट दूसरी तरफ लोग बोल रहे थे कि वो ऑफकोर्स ये सब सरकाजम में बोले, क्योंकि उन लोगों को तो पता है ना क्या अलाउड नहीं है क्या नहीं है, कैसा रूल है, तो वो सरकाजम में ही बोल रहे थे, वरना तो दिक्कत हो जाएगा। तो कुछ लोग यहाँ पे थोड़े कंफ्यूज हैं कि सरकास्टिक था या नहीं। आप लोगों को क्या लगता है गाइस, मुझे कमेंट्स में जरूर बताना।